दोस्तों अगर आप भी फेसबुक से पैसे कमाना चाहते हो तो यार आपको फेसबुक पर एक पेज बनाना चाहिए। वो भी पेज बनाने का सही तरीका क्या है, इंपॉर्टेंट सेटिंग क्या है, कैसे पेज की रीच बढ़ती है, सब कुछ बताने वाला हूं। इसी वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा, ठीक है दोस्तों। सही तरीका क्या है वीडियो अपलोड करने का, सब कुछ सिखा दूंगा दोस्तों। आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि दोस्तों आज मैं बहुत ज़्यादा मोटिवेट हूँ अपने फ्रेंड्स की अर्निंग को देखकर। आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो ये मेरा फ्रेंड है, इसकी अर्निंग दोस्तों आप देख सकते हो उनचालीस हज़ार डॉलर इसने अर्न किया है। आप देख सकते हो यहाँ पे ये 90 दिन की अर्निंग है, तकरीबन ये 32 लाख रुपए के आसपास हो रही है। 32 लाख रुपए सिर्फ 90 दिन में। अगर आप महीना देखोगे तो 10 लाख से ज़्यादा ये अर्निंग कर रहा है सिर्फ फेसबुक से। इसका एक यूट्यूब चैनल भी है, लेकिन उससे ज़्यादा अर्निंग है फेसबुक से कर रहा है। और ये मेरा फ्रेंड ही है दोस्तों, ऐसा नहीं है कि कोई अदर चैनल लेकर दिखा रहा हूँ आपको। आप देख सकते हो साइड में आप ये पिक भी देख सकते हो, ये तकरीबन दो साल पहले की पिक है, ये हमारे साथ ही था, ठीक है ना। ये इसकी अर्निंग देख सकते हो, इतना ज़्यादा अर्निंग कर रहा है फेसबुक पर। तो यार आप भी क्यों नहीं अर्निंग करो यार फेसबुक से, आप भी पैसे कमाओ। सब कुछ बताने वाला हूँ, ठीक है ना दोस्तों, कि आपको पेज कैसे बनाना है। अगर आप एक अच्छा पेज बना लोगे, उस पेज पे आप वीडियो अपलोड करो और फेसबुक का जो क्राइटेरिया है वो कंप्लीट करो, आपको पैसे मिल जाएंगे। दोस्तों आपको बता दूं कि अभी फेसबुक का जो रीच है काफी ज्यादा इसका रीच बढ़ा हुआ है। वो चाहे आप रील्स अपलोड कर लो या फिर अपने वीडियो अपलोड कर लो, काफी ढेर सारा यहाँ पर व्यूज मिल रहा है फेसबुक पर। तो यार अगर आपने अभी तक पेज नहीं बनाया है तो यार आपको एक फेसबुक पेज बनाना चाहिए। ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को, आपको सब कुछ सिखाने वाला हूँ, ठीक है। अगर आप चैनल पर पहले विजिट किए हो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आइए चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप दोस्तों हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि फेसबुक पेज कैसे बनाते हैं, क्या तरीका है। ध्यान से देखिएगा, ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो कि हमने यहाँ पर एक प्रोफाइल ओपन कर रखा है, ये एक फेसबुक की आईडी है, ठीक है। आप दोस्तों आपको इसी आईडी का यूज करके एक पेज बनाना होता है और उस पेज से ही आपको पैसे मिलेंगे, ठीक है। अब पेज बनाने का सही तरीका ध्यान से देखिए कैसे बनाना है आपको। आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो आपका प्रोफाइल बना होगा, आपको यहीं पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस टाइप का बनकर आएगा। अब आप दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर पहले से कुछ पेज हमने यहाँ पर बना रखा है, ठीक है। ये दो पेज यहाँ पर बना हुआ दिख रहा है, बाकी ये हमारे फ्रेंड है कुछ, ठीक। यहाँ पर दो पेज दिख रहा है। अब इस पेज को दोस्तों हमने पहले से बना रखा है और अब हमें एक नया पेज बनाना है। आपने नहीं बनाया होगा तो आपको एक नया पेज बनाना पड़ेगा। और कैसे बनाओगे, आपको यहाँ पर लिखा हुआ शो करेगा पेजेस, ठीक है, ये लिखा हुआ, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे अब आपके सामने ऑप्शन आएगा, यहाँ पर देखिए, देख सकते हैं आप यहाँ पर कि दो पेज मेरे पास पहले से। अगर आपके पास नहीं होगा तो आपके पास यहाँ पर क्रिएट लिखा होगा, इसी क्रिएट पर क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पे क्रिएट पे जब आप क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस टाइप का शो करेगा, क्रिएट योर पेज। अब ये दोस्तों आपका ये पहला कदम है फेसबुक से पैसे कमाने के लिए, ये करना ही पड़ेगा तभी आपको फेसबुक से पैसे मिलेंगे। ध्यान से देखो आपको क्या क्या करना है। बस आप एक बार पेज बना लो, उसके बाद यार फेसबुक आपको पैसे देगा, आप वीडियो अपलोड करना है, ठीक है। ध्यान से देखो यार, यहाँ मिस्टेक मत करना बिल्कुल भी। अब जब ये आपके सामने आएगा तो आपको गेट स्टार्टेड पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे आपके सामने ये लिख कर आएगा, what's the name of your page. आप जो भी फेसबुक पर पेज बना रहे हो उसका नाम क्या रखना चाहते हो। दोस्तों आपको बता दूं कि आप जो भी फेसबुक का पेज का नाम रखिएगा थोड़ा यूनिक नाम रखिएगा यार। नाम जितना अच्छा रहता है यार उतना ही आपकी पेज ऊपर है ना लोग अटैच होते हैं आपके पेज से, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि कुछ भी नाम रख दो, ऐसा नहीं, ठीक है ना। नाम सोच कर रखना, जैसे आप यूट्यूब चैनल का नाम सोच कर रखते हो उसी तरीके से पेज का एक अच्छा सा नाम आप डिसाइड करके रखना कि आप किस तरह का वीडियो बनाने वाले हो। आप फूड्स वाले वीडियो अपलोड करोगे, ब्लॉग बनाओगे, गेमिंग करोगे, क्या करोगे, उसी हिसाब से नाम रखना ताकि आपका जो भी व्यूअर है जो आपके पेज पे आ रहा है वो समझ सके कि हाँ भाई इस चैनल के नाम से लग रहा है कि ये कुछ इस टाइप का काम करता होगा, ठीक है।
तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से नाम एक बार सोच लीजिएगा। मैं फिलहाल तो यहाँ पर मैं अपने ही चैनल का नाम यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है ना। यहाँ पर मैं spreading gyan नाम से ही बना लेता हूँ। फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। हमने यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। अब दोस्तों आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा, व्हाट कैटेगरी बेस्ट डिस्क्राइब। आपका जो भी पेज है उस पेज पे आप क्या करने वाले हो, किस कैटेगरी का आपका पेज आपका है, आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ पॉपुलर कैटेगरी दिख रही है, एजुकेशन, पर्सनल ब्लॉग, आर्ट करते हो अगर आप तो आर्ट सेलेक्ट कर लेना, या फिर आप कोई प्रोडक्ट सर्विस वाला है तो आप यहाँ पे प्रोडक्ट सर्विस सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अगर आपका जो भी कैटेगरी यहाँ पर शो नहीं कर रहा है तो दोस्तों आप यहाँ पर टाइप करोगे तो आपकी कैटेगरी शो कर जाएगी। जैसे एग्जांपल में मैं आपको दिखाता हूँ, मान लो कि अगर आप कुकिंग वाले हो, अगर आप कुकिंग से रिलेटेड वीडियो बनाते हो तो यहाँ पर किचन आगे सेलेक्ट कर सकते हो आप इसको, ठीक है। इसी तरह का आपका जो भी कैटेगरी आप यहाँ पर लिख सकते हो। जैसे मेरा क्या है डिजिटल क्रिएटर, तो हम यहाँ पर डिजिटल क्रिएटर यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। अब मान लो कि आपके फेसबुक पेज का आपने कोई भी कैटेगरी सेलेक्ट कर लिया है तो फेसबुक पर कोई भी आपके कैटेगरी से रिलेटेड कोई भी वीडियो सर्च करता है दोस्तों तो आपका फेसबुक पेज भी सर्च में शो करेगा। आप देख सकते हो यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि पेज इन सर्च रिजल्ट, आपकी पेज जो है ना वो सर्च रिजल्ट में जाएगा। अगर आपने कैटेगरी बना रखा है अपना कि इसी कैटेगरी पे आप काम करोगे तो, तो कोई एक कैटेगरी डिसाइड करना और उसी कैटेगरी पे आप काम करना। मान लो कि हमने यहाँ पर एक सेलेक्ट कर लिया डिजिटल क्रिएटर, आप और भी अगर आपके कैटेगरी से मिलता जुलता होगा तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर क्रिएट पे आपको क्लिक करना है, जो नीचे लिखा हुआ है क्रिएट पे क्लिक करिएगा। यहाँ पर दोस्तों क्या लिखा है, सक्सेस यू हैव क्रिएटेड अपना जो भी पेज है, जैसे मेरा spreading gyan का पेज यहाँ पर बन चुका है। कुछ यहाँ पर मोर डिटेल्स यहाँ पर आपको अपलोड करने होंगे, मतलब यहाँ पर लिखने होंगे। यहाँ पर लिखा है दोस्तों बायो। बायो क्या होता है दोस्तों, मान लो कि आपका पेज किस चीज से रिलेटेड है, आपको ये बायो में पूरा लिखना रहता है कि मान लो अगर आपके पेज पर कोई भी एक बार बंदा आ गया, आपके पेज पर जाके आपका बायो पढ़ के समझ सकता है कि यार इस पेज पर आप क्या करने वाले हो, गेमिंग करने वाले हो, क्या करने वाले हो, कितने बजे वीडियो अपलोड करोगे, अपने हिसाब से आप सब वहां पर लिख सकते हो ताकि कोई बंदा अगर आपके पेज पर जाए वो पढ़ के समझ जाए। हमने दोस्तों पहले से यहाँ पर अपना एक बायो लिख रखा था, उसी को हम यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। आप अपने हिसाब से अपना बायो लिख दीजिएगा। जैसे हमने यहाँ पर लिख रखा है कि इस पेज पर आपको फेसबुक से पैसे कमाने के बारे में बताऊंगा, इस तरीके से हमने यहाँ पर कुछ लिख रखा है। आप अपने हिसाब से जो भी अपने पेज पर करने वाले हो यहाँ पर थोड़ा डिस्क्राइब कर दीजिएगा, ठीक। अब दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट आपके सामने ऑप्शन आएगा कॉन्टैक्ट का। अगर आप चाहते हो कि आपके पेज पर कोई बंदा आता है और आपसे कांटेक्ट कर सके तो आप यहाँ पर अपना वेबसाइट दे सकते हो, आपके वेबसाइट पे वो कांटेक्ट कर लेगा आपसे। चाहो तो अपना ईमेल एड्रेस दे सकते हो, आपके ईमेल एड्रेस से भी वो बंदा आपको कांटेक्ट कर लेगा, या फिर अपना यहाँ पे फोन नंबर दे सकते हो तो आपको वो कांटेक्ट कर लेगा, ठीक है। ये आप ये सब आप कर सकते हैं यहाँ पर। अगला आता है लोकेशन का। आपको लोकेशन यहाँ पर लिखना होगा तो आप अपना एड्रेस यहाँ पर लिख सकते हो, सिटी टाउन यहाँ पर लिख सकते हो, यहाँ पर अपना पिन कोड अपना वगैरह जो भी है वो आप यहाँ पर लिख सकते हो, ठीक है। फिर नीचे एक ऑप्शन आता है कि आप कब यहाँ पे अवेलेबल रहोगे, तो नो आवर अवेलेबल पे चाहो तो आप सेलेक्ट कर सकते हो, ऑलवेज ओपन कर सकते हो, स्टैंडर्ड आवर्स लगा सकते हो कि आप इतने बजे से इतने बजे तक आप अवेलेबल रहोगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे कर दो हमेशा ऑलवेज ओपन कर दोगे तो हमेशा आप यहाँ पे शो करते रहोगे कि आप अवेलेबल हो, ठीक है ना। या फिर चाहो तो नो आवर्स अवेलेबल भी कर सकते हो, अपने हिसाब से कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हो। हम यहाँ पे ऑलवेज ओपन कर लेते हैं ताकि हमारे पेज में कोई भी आए उसको लगे कि हाँ भाई ये बंदा एक्टिव है, ठीक है। तो अपने हिसाब से आप यहाँ पर फिल कर लीजिएगा। चलिए हम यहाँ पर फिल कर लेते हैं। इतना फिल हो जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। चलिए दोस्तों हम यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर लेते हैं।
जैसे दोस्तों आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे, अब आपके सामने ये पेज ओपन होकर आएगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपको बता रहा है कि कस्टमाइज योर पेज, ठीक है, मतलब आप यहाँ पर अपने पेज को कस्टमाइज कर सकते हो। यहाँ पर एक प्रोफाइल फोटो लगा सकते हो, यहाँ पर एक कवर फोटो लगा सकते हो। आप चाहो दोस्तों जब आप बनाते रहोगे तभी आप ये लगा लेना, ठीक है ना। तो चलिए हम यहाँ पर लगा लेते हैं, यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करके अपने हिसाब से यहाँ पर प्रोफाइल फोटो एक सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से दोस्तों यहाँ पर एक प्रोफाइल फोटो लगा लीजिएगा। उसी तरीके दोस्तों यहाँ पर कवर फोटो पे भी आपको क्लिक करना है और जो भी कवर फोटो लगाना चाहते हो दोस्तों आप वहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा, आपका कवर फोटो यहाँ पर लग जाएगा, ठीक है। हमने यहाँ पर दोनों लगा दिया, अपना प्रोफाइल पिक भी और यहाँ पे कवर फोटो भी, ठीक। अब दोस्तों यहाँ पर लिखा है एडिट एक्शन बटन, ये क्या होता है, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप एडिट पे क्लिक करोगे आपके सामने ऑप्शन आएगा, यहाँ पर ट्राई इट लिखा होगा, आपको यहाँ पर ट्राई इट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करोगे आपके सामने ये कुछ ऑप्शन आएगा चूज एन ऑप्शन। ये दोस्तों वो ऑप्शन होते हैं, अगर आप इसको चूज करोगे तो आपके पेज पर ये शो करेगा। जैसे मान लो यहाँ पर लिखा हुआ है मैसेज, इस पर यहाँ पर नीला बटन दिख रहा है आपको, यहाँ पर क्लिक किया। अब हमारे पेज पर कोई जाएगा तो वहाँ पर मैसेज करने का ऑप्शन आएगा वहाँ पर, जिससे वो हमको कॉन्टैक्ट कर सकता है, ठीक है। अगर आपके पास दोस्तों कोई यहाँ पर वेबसाइट है तो आप यहाँ पर साइन अप पे क्लिक करके अपने वेबसाइट को भी ऐड कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर आएगा पीपल कॉन्टैक्ट यू, कैसे आपसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो आप चाहते हो कि आपके पास डायरेक्ट कॉल करें तो आप ये सेलेक्ट कर लो, चाहते हो कि आपको डायरेक्ट ईमेल करें तो ये सेलेक्ट कर लो, चाहते हो कि सिर्फ मैसेज करें तो आप ये सेलेक्ट कर लो। तो हम मैसेज में यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं कि हमारे सिर्फ वो मैसेज करते हैं हमारे पेज पर, ठीक है। नीचे आओगे दोस्तों यहाँ पर लिखा होगा लिंक करने का ऑप्शन है। आपके पास अगर कुछ है, वेबसाइट वगैरह है या फिर और भी बहुत से कुछ एप्लीकेशन वगैरह कुछ भी है, तो आप यहाँ पर इसको लिंक कर सकते हो, सारा ऑप्शन आपको इसमें मिल जाएगा, ठीक है। अगर नहीं है तो आप इसको छोड़ भी सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है। तो यहाँ पर हमने बस यहाँ से एक मैसेज वाला बटन उठा लिया है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे आपके सामने ये ऑप्शन आएगा कि spreading gyan यहाँ पर हमारा एक पेज बन गया है, ठीक। और यहाँ पर सेव पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर सेव पर क्लिक करोगे अब आपके सामने दोस्तों ये कुछ इस टाइप का ओपन होकर आएगा, देख सकते हो कुछ इस टाइप का आपके सामने ये शो करेगा, ठीक। अब फिर दोस्तों यहाँ से आपने एक्शन बटन जो है, आपने एक्शन बटन को एडिट कर लिया। अब यहाँ पर लिखा है नेक्स्ट, तो आपको अब आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करोगे, फिर आपके सामने एक नेक्स्ट पेज ओपन कराएगा और इस पेज को ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अब दोस्तों आप देख सकते हो कि आपके प्रोफाइल पे जिस प्रोफाइल का यूज करके आपने पेज बनाया है वो सारे बंदे जितने भी आपके उस प्रोफाइल पर जो बंदे थे, जो भी ऐड थे आपके फ्रेंड रिलेटिव्स, वो सब यहाँ पर शो करेंगे, ठीक है। यहाँ पर लिखा है इनवाइट फ्रेंड, अगर आप इनवाइट पे क्लिक करके अपने फ्रेंड को इनवाइट कर दोगे तो सारे फ्रेंड्स आपके पेज को फॉलो कर लेंगे, क्योंकि उन सब के पास एक रिक्वेस्ट जाएगा, एक मैसेज आएगा कि आपका जो भी फ्रेंड है उसने एक पेज बनाया है और आप उसको फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो वो फॉलो कर लेंगे। तो आप क्या करना है, इनवाइट फ्रेंड पे क्लिक करना। क्लिक करने के बाद से आप जितना भी आपको फ्रेंड शो कर रहे होंगे दोस्तों सबको सेलेक्ट कर लेना। आपको बस यहाँ पे क्लिक करोगे सब सेलेक्ट होते रहेंगे, देख रहे हो सब सेलेक्ट होते रहेंगे, सबको सेलेक्ट कर लीजिएगा दोस्तों। यहाँ पे अगर चाहते हो एक साथ सेलेक्ट करना तो यहाँ पर लिखा होगा सिलेक्ट ऑल, ठीक है, क्लिक करिए, आपके सारे फ्रेंड सेलेक्ट हो गए। नीचे लिखा होगा सेंड इनविटेशन, ठीक, बस इस पर क्लिक कर दीजिए। अब आपके सारे फ्रेंड्स के पास इनविटेशन गया। अब आपके पेज पे अभी जीरो फॉलोअर्स थे, ठीक है ना, अभी कुछ देर में यहाँ पर सारे आपके जितने भी फ्रेंड्स थे आपके प्रोफाइल पे सारे कन्वर्ट हो जाएंगे यहाँ पर फॉलोअर्स के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पर लिखा होगा नीचे नेक्स्ट, अब आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे आपके सामने अब ये ऑप्शन आएगा कि page notification on your profile और marketing professional emails about your page.
ये करना है कि नहीं करना है। तो बस दोस्तों आपको ये जो है ना ये सिलेक्ट किए रहेगा, इसको कुछ मत करिएगा, ठीक। अब बस नीचे आपको यहाँ पर डन लिखा, डन पे क्लिक कर दीजिएगा। डन पर क्लिक करते ही दोस्तों अब आपके सामने आपका पेज पूरा अच्छे तरीके से बनकर कंप्लीट तैयार है। इसकी कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग है, कुछ इसमें चेंजेस भी करने होंगे, सब कुछ बताऊंगा कि आप कैसे कर सकते हो, कैसे इसमें वीडियो अपलोड करना है, सब कुछ बताऊंगा, ध्यान से देखते रहो बस आप, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि हमारा यहाँ पर पूरी तरीके से यहाँ पे पेज तैयार है। यहाँ पर आपको पेज लिखा हुआ शो करेगा और हमारी कैटेगरी भी लिखी है डिजिटल क्रिएटर, ठीक है। अब दोस्तों अगर आप यहाँ पर होम पर क्लिक करोगे तो कुछ आपको इस तरीके से शो करेगा, जैसे आपको प्रोफाइल शो करता था, ठीक उसी तरीके से आपको यहाँ पर पेज शो करेगा। अब दोस्तों अगर आप यहाँ पे क्लिक करोगे, जो थ्री लाइंस बनाए, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस टाइप का मेनू ओपन होकर आएगा। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर spreading gyan वाले से ये हमारा पेज है, ये पेज ओपन हो रखा है हमारा, यहाँ पे प्रोफाइल ओपन नहीं हो रखा है। प्रोफाइल ओपन करने के दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा, या फिर चाहो तो आप यहाँ पर क्लिक करके भी ओपन कर सकते हो। यहाँ पर क्लिक करो दोस्तों, यहाँ पे जो एरो नीचे है तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर प्रोफाइल, ये हमारा प्रोफाइल हो गया जो भी है, इस इसी नाम से हमने प्रोफाइल बना रखा था और ये हमारे पेज है, ठीक है। तो आप जिसको चाहो उसको ओपन कर सकते हो। अभी हमारे यहाँ पर पेज ओपन है। अगर आप स्विच करना चाहो तो आप यहाँ से स्विच भी कर सकते हो। ये आपका पेज है दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पर ये आपका प्रोफेशनल डैशबोर्ड आपको यहाँ पर कुछ शो करेगा इस तरीके से। प्रोफेशनल डैशबोर्ड है, आप देख सकते हो आपके मंथली कितने व्यूज आ रहे हैं, क्या क्या आ रहे हैं, सब कुछ आप यहाँ से एनालिटिक्स अपना देख सकते हो। प्लस दोस्तों ये तो आपका फेसबुक पेज बन गया। अगर इस पेज के अंदर आपको कुछ चेंजेस करना है दोस्तों, आप कैसे कर सकते हो, अपने पेज पर आप क्लिक करना, जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस टाइप का ये शो करेगा। अगर आप दोस्तों देखना चाहते हो कि आपका फेसबुक पेज कैसा शो करेगा, अगर आपका कोई फेसबुक पेज पे ओपन करता है तो कैसा दिखेगा, तो आप देख सकते हो यहाँ पर आपको थ्री डॉट्स पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर ऑप्शन आएगा व्यू एस, इस पर आप क्लिक करिएगा, आपका फेसबुक पेज इस तरीके का दिखेगा। अगर कोई बंदा देखता है तो आप देख सकते हो यहाँ पर जीरो लाइक्स जीरो फॉलोअर्स दिख रहा है यहाँ पर, क्योंकि अभी हमने सारे दोस्तों को यहाँ पर फॉलो का रिक्वेस्ट भेजा है, कुछ देर में वो एक्सेप्ट कर लेंगे, यहाँ पे फॉलोअर मेरे बढ़ जाएंगे। यहाँ पर आप देखते डिजिटल क्रिएटर और पेज हमारा यहाँ पर बन चुका है, सब कुछ यहाँ पर दोस्तों आपको शो करेगा, ठीक है। अब दोस्तों हम बात करते हैं, यहाँ पर बैक कर लेते हैं और इसमें अगर आपको कुछ भी एडिट करना है दोस्तों तो आप यहाँ पे एडिट पे क्लिक करके आप अपना सारा पेज का हर एक चीज़ आप एडिट कर सकते हो। यहाँ पर अपना प्रोफाइल, कवर फोटो, सारे डिटेल्स आप यहाँ पे एडिट कर सकते हो। यहाँ पे एडिट your about लिखा है, इस पर क्लिक करके आप अपना सारा ये भी एडिट कर सकते हो। आप जो चाहो यहाँ पे दोस्तों आप ऐड कर सकते हो, आप अपने हिसाब से इसको ऐड कर लीजिएगा, क्योंकि ये प्रोफाइल ही आपका एक चैनल मान सकते हो, चैनल है, इसी से आपको अर्निंग होने वाली है। तो इसको एक अच्छे से आप इसको पूरा एडिट कर लीजिएगा, ठीक है। सब कुछ करने के बाद दोस्तों अब आपको करना क्या है, आपको अपने फेसबुक पेज पर वीडियो अपलोड करने हैं। वीडियो अपलोड करने के बाद से फेसबुक का जो क्राइटेरिया कंप्लीट करने हैं, जैसे कंप्लीट कर लो दोस्तों आपके वीडियो पे एड्स आएंगे और फेसबुक आपको पैसे देगा। अब आपके कितने मिनट कंप्लीट हुए, कितने फॉलोअर्स आए, ये आप कैसे पता करोगे, तो उसके लिए दोस्तों आपको मैं रिकमेंड करूंगा कि आपको प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन मिल जाएगा जिसका नाम है क्रिएटर स्टूडियो। आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा और इसको जैसे दोस्तों आप ओपन करोगे आपके सामने कुछ ये इस टाइप का शो करेगा, कितना मिनट व्यू मिला आप यहाँ पर देख सकते हो, तकरीबन इतने मिनट व्यू मेरे हो गए। ये कुछ ही दिन हुआ है इस पेज को बनाए हुए, तीन चार दिन हुआ है पेज को बनाए हुए, और आप देख सकते हो इतना इसमें मिनट व्यू अभी कंप्लीट हो गया।
तो उम्मीद कर रहा हूँ दोस्तों कि आप सब कुछ समझ चुके हो कि फेसबुक पेज कैसे बनाते हैं। अगर आप चाहते हो अपने फेसबुक पेज तो आपने बना लिया, उस पर वीडियो अपलोड करना है, तो दोस्तों आपको घबराना नहीं है, आपको इस वीडियो पे क्लिक करना है। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको अच्छे से सिखा रखा है कि यार फेसबुक पर वीडियो अपलोड करने का सही तरीका क्या है, किस तरीके से वीडियो अपलोड करना चाहिए। अगर आप इस तरीके से वीडियो अपलोड करते हो तो 100% दोस्तों आपकी वीडियो वायरल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे, उसकी रीच ज़्यादा आएगी। तो यार उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो यार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और जिसने अभी तक ये वीडियो नहीं देखा इस वीडियो को देखो और फेसबुक पर वीडियो अपलोड करने का सही तरीका जान लो।